नमस्कार दोस्तों, मैं Jeevraj Bairwa, आप सबका स्वागत है मेरे इस YouTube चैनल में। दोस्तों, आज इस video में पांच महत्वपूर्ण Camera सेटिंग के बारे में बात करेंगे, जो कि ऐसी सेटिंग है, अगर उन सेटिंग को अगर आप photography, आप अपनी photography में अपनाते हैं तो आपकी जो photography है वो बहुत ही आसान हो जाती है। तो बात करते हैं पहली सेटिंग। पहली सेटिंग होती है कैमरे में apply setting to live view. अगर आपके पास में निकॉन के कोई भी Camera है तो उसमें ये सेटिंग होती है। तो जब भी आप photography करते हैं, अगर आप प्रॉपर लाइट के साथ में अगर photography कर रहे हैं तो आपको एक्सपोजर में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, जो दिख रहा है वही आपको मिल रहा है, ठीक है। लेकिन जब भी आप कैमरे पे फ्लैश लगा लेते हैं या फ्लैश के साथ में photography करते हैं या फिर लो लाइट photography करते हैं या स्टूडियो में करते हैं तो वहाँ आपको अंधेरा दिखता है, बिल्कुल दिखाई नहीं देता है। तो ये क्या होता है, ये apply setting to live view on होती है कैमरे में। तो Camera क्या करता है कि आपकी जो भी लाइट आ रही है उसको अप्लाई कर देता है आपकी स्क्रीन पे। तो जब आप प्रॉपर अगर लाइट में photography करते हैं तो वहाँ आपको प्रॉपर लाइट मिल जाती है कैमरे को, उस वजह से आपको एक्सपोजर में कोई प्रॉब्लम नहीं आती। लेकिन आप लो लाइट photography करते हैं या फ्लैश के साथ में जब आप photography करते हैं तो आपको वहाँ दिखाई नहीं देता या एक्सपोजर में प्रॉब्लम आती है, या फिर आप लो लाइट में जब जाते हो तो वहाँ कुछ नहीं दिखाई देता है। तो उस कंडीशन में क्या करना है, आपको उस सेटिंग में जाके ऑफ कर देना है। तो जब भी आप लो लाइट photography करते हैं तो ऑफ करोगे। अगर आप ऑफ करके जब आप लो लाइट में अगर आप कैमरे के साथ में photography करते हो तो आपको प्रॉपर दिखाई देता है। Camera एक तरह से आपके डीएसएलआर की तरह वर्क करने लग जाता है। अगर आप फ्लैश के साथ में कर रहे हो तो भी आप इस सेटिंग को ऑफ कर लीजिएगा। ये कैसे करेंगे, कहाँ मिलेगी, ये कस्टम सेटिंग मेन्यू मेन्यू में मिल जाएगी। शूटिंग एंड डिस्प्ले, इसमें जाओगे, apply setting to live view, इसको जो है आपको मिल जाएगी। और कैसे करते हैं इसको, इस पे एक स्पेशल video भी बनाया हुआ है, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, वहाँ पे जाके आप इस, इसको सेपरेट देख सकते हो, ठीक है। तो ये ध्यान रखें इस सेटिंग के बारे में कि अगर आप प्रॉपर लाइट में यू अगर आप शूट कर रहे हैं तो आप इस सेटिंग को ऑन रखोगे। अगर आप फ्लैश के साथ में शूट कर रहे हैं या लो लाइट में अगर शूट कर रहे हैं तो इसको ऑफ कर लोगे ताकि आपको जो है प्रॉब्लम ना आए। दूसरी सेटिंग आती है अपनी ऑटो फोकस एक्टिवेशन बटन के बारे में। होता क्या, अभी तक आप जब भी आप शूट कर रहे हैं तो एक ही बटन के, मतलब शटर रिलीज बटन से आप हाफ प्रेस करके फोकस करते हैं और उसी बटन से जो है आप फोटो भी खींचते हैं, ठीक है। लेकिन एक और बटन दे रखा है कैमरे पे जिससे कि आप फोकस कर सकते हो और आपके जो शटर रिलीज बटन को केवल शटर रिलीज के लिए मतलब आप यूज कर सकते हो, केवल फोटो खींचें और फोकस आपके ऑटो AF बटन से फोकस हो। तो इससे क्या होगा, जब भी आप photography करोगे आपको इजी हो जाएगी। स्टार्टिंग में आपको ये हैबिट ना होने की वजह से उसी को आप प्रेस करने में या फोटोग्राफी करने में थोड़ा सा आपको प्रॉब्लम आ सकती है, लेकिन जब आपकी हैबिट हो जाएगी तो ये प्रॉब्लम नहीं आएगी और ईजी हो जाएगा। क्योंकि आप जब भी आप फोटोग्राफी कर, करोगे तो सिर्फ आप उस बटन को आप फोकस करोगे, AF बटन को जैसे ही आप प्रेस करोगे तो Camera फोकस करेगा और आपका जो शटर रिलीज बटन है सिर्फ वो आपका शटर रिलीज करेगा, फोटो खींचेगा। तो इससे क्या होगा, जैसे आप फोटोग्राफी कर रहे हो, मान लो मूविंग सब्जेक्ट कैप्चर कर रहे हो, तो उसमें क्या होगा, उस कंडीशन में आपने आपके सब्जेक्ट को कंटिन्यू फोकस कर लिया तो आप जब भी शॉट चाहें, जिस सिचुएशन में आपको शॉट चाहिए उस सिचुएशन में जो है आप शटर रिलीज कर सकते हो, आप इमेज खींच सकते हो। तो ये थोड़ा सा आपको हेल्प मिलेगी, आपको ईजी हो जाएगा फोटोग्राफी, ठीक है। तो इसका अगर अब इसको जो है आप कैसे एक्टिव एक्टिवेशन करें, तो इसका भी मैंने इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस पर भी एक video बना रखा है कि ऑटो फोकस को कैसे कैसे एक्टिवेशन करें ऑटो फोकस के लिए, तो उस पर जो है आप जाके सीख सकते हो। तीसरी सेटिंग के बारे में बात करेंगे, Focus Mode. Focus Mode में काफ़ी कन्फ्यूजन होता है, स्टार्टिंग में तो होता ही होता है, लेकिन फिर भी दोस्तों को बाद में मतलब जो फोटोग्राफी करते हुए बहुत दिन हो गए उनको अभी भी अगर किसी मतलब अगर पूछा जाए प्रॉपरली तो अभी भी कंफ्यूज है कि AFS कहाँ यूज करें, AFC कहाँ यूज करें, क्योंकि आपको ये जो Focus Mode है वो तीन Focus Mode मिलते हैं, AFS, AFC और मैनुअल, ठीक है। तो मैनुअल में आप सब जानते हो कि मैनुअल फोकस करना होता है, लेकिन AFS और AFC ये कहाँ यूज करें, तो हमेशा ध्यान रखिए AFS मतलब सिंगल सर्वो ऑटो फोकस, मतलब सब्जेक्ट, अगर आपका सब्जेक्ट स्थिर है, कहीं भी हिल नहीं रहा, कहीं भी मतलब स्थिर है, एक जगह स्थिर है, तो वहाँ आप A F use A F S use करोगे। और AFC कहाँ यूज करोगे, AFC वहाँ यूज करोगे कि आपका सब्जेक्ट हो सकता है कभी भी हिल जाए या वो हिल ही रहा है, मतलब या तो मूविंग सिचुएशन में है या फिर आपको पता नहीं कि ये कभी भी हिल सकता है, तो वहाँ पे AFC use करोगे, क्योंकि AFC में कंटिन्यू ट्रैक करता रहता है ऑटो फोकस आपका Camera, लेकिन AFS में कंटिन्यू मतलब आपका ऑटो फोकस नहीं करता है Camera, ट्रैक नहीं करता उस सब्जेक्ट को। अगर आपका सब्जेक्ट स्थिर है तो वो फोकस रहेगा, लेकिन अगर सब्जेक्ट बीच में अगर थोड़ा सा भी अगर मूव हुआ तो आपका सब्जेक्ट और फोकस जो है आउट हो सकता है। तो सिर्फ आप अपने मतलब आप सिर्फ ये ध्यान रखें कि AF सिर्फ AFS use करना वहाँ पे, जो कि अपना सब्जेक्ट बिल्कुल स्थिर है, वहाँ पे AFS use करो, और AFC moving subject के लिए AFC use करो, ठीक है। और अपन चौथी अगर अपन सेटिंग के बारे में बात करें तो वी आर मतलब वाइब्रेशन रिडक्शन। वाइब्रेशन रिडक्शन जो है आप कहाँ यू ऑन रखें, कहाँ ऑफ रखें। अब इसमें भी आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं, एक होता है नॉर्मल, एक होता है स्पोर्ट, एक होता है ऑफ। ठीक है, तो ऑफ मतलब बंद रखना। अब नॉर्मल कहाँ रखें और स्पोर्ट कहाँ रखें, स्पॉट जो ऑप्शन होता है दो। नॉर्मल का मतलब आपका हैंड हेल्ड पे अगर आप फोटोग्राफी कर रहे हो और आपके हैंड हेल्ड से अगर वाइब्रेशन को मतलब रिड्यूस करना है, आपके हाथ हिल रहे हैं तो मतलब नॉर्मल करोगे। लेकिन स्पोर्ट में जब करोगे कि आप खुद भी रनिंग में हो, मूव मूव में मूविंग मूवेबल हो और आपका सब्जेक्ट भी मूवेबल हो, मतलब आप खुद की जो आप आपके हाथ मतलब हिल रहे हैं या आप भी रनिंग मतलब आप हिल रहे हैं, आपका जिसको आप जिस सब्जेक्ट को आप शूट कर रहे हो वो सब्जेक्ट भी रनिंग में है या मूविंग मूविंग सिचुएशन में है, तो वहाँ सपोर्ट करोगे। मतलब सीधा सा है कि अगर आप हैंड हेल्ड यूज कर रहे हो तो नॉर्मल में शूट कर सकते हो, आपका सब्जेक्ट स्थिर है, नहीं हिल रहा। लेकिन सपोर्ट अगर आपका सब्जेक्ट भी मूव मूव सिचुएशन में है और आप खुद भी मूव सिचुएशन में हैं तो आप सपोर्ट यूज करोगे। ठीक है, अब इसको ऑन और ऑफ, ऑफ कहाँ रखिए और ऑन कहाँ रखिए। अगर आप हैंड हेल्ड यूज कर रहे हो तो ऑन रखो, अगर ट्राइपॉड पे यूज कर रहे हो तो इसकी कोई ज़रूरत नहीं होती है, इसको ऑफ रख सकते हो। और लेकिन जब आप वीडियोग्राफी कर रहे हो तो वीडियोग्राफी में हमेशा इसको अगर ट्राइपॉड अगर है आपके ट्राइपॉड आप पे आपने Camera लगा रखा तो इसको ऑफ ही रखें, अन्यथा आपके video में इसको वीआर को ऑन रखने से कुछ प्रॉब्लम आ सकती है video के अंदर। फोटोग्राफी में इतनी नहीं आती है ऑन रखने से, लेकिन video में आ सकता मतलब कभी कभार हो सकता है। और पांचवी अगर अपन सेटिंग की बात करें तो पांचवी सेटिंग होती है कैमरे में एयरप्लेन मोड होता है। अब इससे क्या होता है, इससे होता क्या है कि कई बार जैसे मतलब फोटोग्राफर का भी ये मतलब होता है कि यार Camera बहुत ज़्यादा बैटरी डिस्चार्ज हो जाती है, जल्दी डिस्चार्ज हो जाती हैं, इतनी डिस्चार्ज नहीं होनी चाहिए, थोड़ी सी ज़्यादा चलनी चाहिए, पहले कम चलती थी अब नहीं चल रही है, तो ये थोड़ा सा तो इससे क्या होता है एयरप्लेन मोड जब आप ऑन कर लेते हैं कैमरे में तो कैमरे का ब्लूटूथ, वाईफाई ये सब बंद हो जाता है। तो जब आप ये बंद हो जाता है तो आपकी बैटरी जो है Camera कंज्यूम कम करता है, तो बैटरी थोड़ी सी जो है आपकी ज़्यादा चलती है। ठीक है, तो इसको भी आप इस सेटिंग को ऑन करके रखें अगर आपका ट्रांसफरिंग का काम नहीं है, क्योंकि जब भी इस एयर ये आपका ब्लू ये ऑन कर मतलब ऑफ रहता है तो आपका ब्लूटूथ ऑन ऑन रहता है कैमरे में, वाईफाई ऑन रहता है, तो उससे क्या है कि ऑटो कनेक्टिविटी जब हो जाती है कैमरे के और मोबाइल से तो वो ट्रांसफरिंग ऑटोमेटिक चलती रहती है, तो इससे बैटरी की जो है मतलब जल्दी मतलब डिस्चार्ज हो जाती है। तो ये भी मतलब जो सेटिंग है इसको भी थोड़ा सा ध्यान रखें कि अगर इस सेटिंग को अगर आप ऑन करके रखते हैं तो आपके कैमरे में जो है ब्लूटूथ और वाईफाई वो ऑफ रहेंगे, तो आपकी जो है बैटरी जो है थोड़ी सी बैकअप ज़्यादा देगी, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखें। तो ये कुछ महत्वपूर्ण सेटिंग थी, तो इनको अगर आप ध्यान में रख के अगर इनका ध्यान रखेंगे, कैमरे में अगर आप अपनी photography में यूज़ करेंगे तो आपकी photography की जो है और अच्छी कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, I hope कि ये video आपको बहुत पसंद आया होगा। अगर video पसंद आए तो video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। और अगर मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको ऐसे ही महत्वपूर्ण जो है Camera रिलेटेड, सेटिंग रिलेटेड जो है आपको video मिलते रहें। Thank you, धन्यवाद।